नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर। आज अपन पढ़ेंगे राजस्थान के विभिन्न मंदिरों के बारे में। तो यहाँ आज की इस क्लास में क्या पढ़ने वाले हैं? राजस्थान के विभिन्न मंदिर। तो करते हैं स्टार्ट आज का टॉपिक मंदिर, राजस्थान के मंदिर। तो दोस्तों सबसे पहले अपन चलते हैं सीकर। सबसे पहले कहाँ चल रहे हैं अपन? सीकर। और देखते हैं कि सीकर में कौन-कौन से मंदिर हैं। सीकर में दोस्तों मंदिरों की बात करें तो सबसे पहले हम बात करेंगे जीण माता की। सबसे पहले किसकी बात कर रहे हैं यहाँ पर हम? सबसे पहले बात करेंगे जीण माता की। तो यहाँ पर जीण माता जी का मंदिर है। जीण माता जी, जीण माता का यहाँ पर मंदिर है। और इसके अलावा यहाँ पर एक मंदिर तो ये हो गया, एक मंदिर है खाटू श्याम जी का। खाटू श्याम जी का मंदिर है यहाँ पर, और जीण माता जी का मंदिर है यहाँ पर। उसके अलावा यहाँ पर है दोस्तों शाकंभरी माता का मंदिर। किसका? शाकंभरी माता। शाकंभरी माता जी का मंदिर भी यहाँ पर स्थित है। इसके अलावा यहाँ पर और मंदिर की बात करें तो हर्षनाथ जी का मंदिर है, जो कि जीण माता के भाई हैं, हर्षनाथ जी का मंदिर। और इसके अलावा दोस्तों एक सप्त गो माता मंदिर है, सप्त गो माता मंदिर, सप्त गो माता मंदिर ये भी सीकर में ही स्थित है। तो सीकर में मंदिरों की बात करें तो प्रमुख मंदिर जीण माता जी का, खाटू खाटू श्याम जी का मंदिर, शाकंभरी माता जी का मंदिर, हर्षनाथ जी का मंदिर और सप्त गो माता मंदिर है। आज अपन इन सभी मंदिरों के बारे में यहाँ पर जानेंगे और एक एक करके सभी मंदिरों की कहानी को समझने की करते हैं कोशिश। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे हमारे पहले मंदिर जीण माता जी के मंदिर की बात। जीण माता जी, जीण माता जी का जो मंदिर है इसके संबंध में कब बना और क्या है और कब इनका मेला लगता है उसकी बात करेंगे। दोस्तों अगर हम इसके निर्माण की बात करें, जीण माता जी के मंदिर का निर्माण, निर्माण जो है इस मंदिर का कब हुआ था, इस मंदिर के संबंध में कहा जाता है कि एक हज़ार चौंसठ ईस्वी, एक हज़ार चौंसठ ईस्वी में हट्ठड़, हट्ठड़ जो थे वो एक चौहान वंश के राजा थे। चौहान वंश, चौहान वंश के ये राजा थे हट्ठड़, उनके द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था, इस मंदिर का निर्माण करवाया गया था। और ये जो जीण माता जो है ये चौहान वंश की कुल देवी मानी जाती है। चौहान वंश की कुल देवी, चौहान वंश की कुल देवी भी जीण माता जी को कहा जाता है। और इनका मेला, इनका मेला कब लगता है? ये मेला जीण माता जी का मेला जो है चैत्र और आश्विन माह में लगता है। चैत्र एवं आश्विन माह, चैत्र एवं आश्विन माह में इनका मेला लगता है, यानी कि अप्रैल और लगभग अक्टूबर में इनका मेला लगता है। ठीक है, जीण माता जी के संबंध में याद रखना है कि इसका, इस मंदिर का निर्माण एक हज़ार चौंसठ में हट्ठड़ एक चौहान वंश के राजा थे, उन्होंने इसका निर्माण कराया था और ये चौहान वंश की कुल देवी मानी जाती हैं। इनका मेला चैत्र और अश्विन माह में लगता है। उसके बाद अपन दोस्तों बात करते हैं एक दूसरे मंदिर की, जो कि है खाटू श्याम जी का मंदिर। दूसरा मंदिर है खाटू श्याम जी का मंदिर। खाटू श्याम जी, खाटू श्याम जी का मंदिर जो है ये भी सीकर में ही स्थित है दोस्तों। और इस मंदिर के बारे में ये कहा जाता है कि 1720 में, कब? 1720 में, अ, 1720 का एक शिलालेख है, उसके आधार पर हम कह सकते हैं शिलालेख 1720 के शिलालेख के अनुसार अजमेर जो है, अजमेर, अजमेर के राजा, अजमेर के राजा राजेश्वर, राजा राजेश्वर अजीत सिंह, राजेश्वर अजीत सिंह, अजीत सिंह सिसोदिया के पुत्र, अजीत सिंह सिसोदिया के पुत्र अभय सिंह ने इसका निर्माण करवाया था, इस मंदिर का। अभय सिंह, अभय सिंह ने इस मंदिर का, इस मंदिर का निर्माण करवाया था। किसने इस मंदिर का निर्माण करवाया था? 1720 के शिलालेख के अनुसार अजमेर के राजा राजेश्वर अजीत सिंह सिसोदिया के पुत्र अभय सिंह ने इसका निर्माण करवाया था। और इनका मेला, इनका मेला खाटू श्याम जी का मेला कब लगता है? इनका मेला फागुन शुक्ला एकादशी और द्वादशी को, फागुन शुक्ल एकादशी, एकादशी व द्वादशी को लगता है, यानी कि ग्यारस और बारस को, फागुन की शुक्ल पक्ष की ग्यारस और बारस को खाटू श्याम जी का मेला लगता है। उसके बाद दोस्तों आगे बात करते हैं इनके मंदिर की।
आगे बात करें इनके मंदिर के संबंध में, सीकर में और कौन-कौन से मंदिर हैं उनकी बात करते हैं। चलिए, उसके बाद है दोस्तों एक मंदिर शाकंभरी माता जी का मंदिर। शाकंभरी माता तीन नंबर पर पहुंचते हैं अपन। कौन सी माता? शाकंभरी माता। शाकंभरी माता जी का मंदिर भी दोस्तों सीकर में ही स्थित है। और जानते हैं इस मंदिर के बारे में, चलिए। ये भी चौहानों की कुलदेवी मानी जाती हैं। शाकंभरी माता जो हैं ये भी चौहानों की कुल देवी, चौहानों की कुल देवी मानी जाती हैं। और इनके संबंध में दूसरी बात अपन को याद रखना है, चौहान राजा दुर्लभ राज, कौन से? चौहान राजा दुर्लभ राज, दुर्लभ राज के भतीजे के भतीजे तथा शिवहरि के पुत्र तथा शिवहरि के पुत्र सिद्धराज ने सिद्धराज ने शक्तिपीठ शाकंभरी का एक मंडप बनाया था। ये एक शक्तिपीठ है, ने शक्तिपीठ शाकंभरी में शाकंभरी में एक मंडप का निर्माण करवाया था, मंडप का निर्माण करवाया था। ठीक है दोस्तों, इस मंदिर में शाकंभरी व काली माता दोनों की मूर्तियां हैं। शाकंभरी माता की भी मूर्ति है, शाकंभरी माता तथा काली माता दोनों की मूर्तियां हैं। काली माता की मूर्तियां हैं, शाकंभरी माता की भी मूर्तियां हैं, मूर्ति है और काली माता की भी मूर्ति है। और इनका मेला, इनके मेले की बात करें तो इनका मेला कब लगता है? इनका मेला चैत्र और आश्विन माह में, जब जीण माता का मेला लगता है तभी चैत्र एवं आश्विन माह में, चैत्र व आश्विन माह में इनका मेला भी लगता है। फिर हम बात करते हैं दोस्तों हर्षनाथ मंदिर की। चार नंबर पर किसकी बात कर रहे हैं? हर्षनाथ। ये जीण माता के भाई थे, हर्षनाथ मंदिर। अब इस मंदिर की करते हैं बात। इस मंदिर की बात करें तो ये महामारू शैली में निर्मित एक मंदिर है। कौन सी शैली? शैली महामारू शैली। महामारू शैली में बना हुआ ये मंदिर है। और दूसरा, इसका निर्माण जो है नौ सौ छप्पन ईस्वी में अजमेर के चौहान शासक, अजमेर के चौहान शासक, अजमेर के चौहान शासक विग्रहराज चतुर्थ ने करवाया था। विग्रहराज चतुर्थ, विग्रहराज चतुर्थ ने इस मंदिर का निर्माण करवाया था या उनके शासनकाल में इस मंदिर का निर्माण हुआ था। महामारू शैली में बना हुआ है। 956 में अजमेर के चौहान शासक विग्रहराज चतुर्थ के शासनकाल में इसका निर्माण हुआ था। और उसके बाद दोस्तों हम एक लास्ट मंदिर की बात करते हैं, सप्त गो माता मंदिर। सप्त गो माता मंदिर। अब इस मंदिर की बात करें, सप्त गो माता मंदिर, ये भी सीकर में ही स्थित है। और ये जो है ना सीकर में जहाँ जीण माता जी का मंदिर है वहीं आता है गांव रेवासा। रेवासा सीकर में स्थित है, इसी में ये मंदिर स्थित है। यहाँ रेवासा जो है एक झील भी है, रेवासा झील, जहाँ नमक उत्पादन भी किया जाता है। ये मंदिर जो है वो राजस्थान का, राजस्थान का प्रथम गौ माता मंदिर है। राजस्थान का प्रथम गौ माता मंदिर है और भारत का चौथा गौ माता मंदिर है। ये भी बात याद रखनी है कि भारत का चौथा गौ माता मंदिर है ये गौ माता मंदिर। तो दोस्तों आज की इस क्लास में हमने जो मंदिर पढ़े हैं, पांच मंदिर पढ़े हैं। जीण माता जी का मंदिर, खाटू श्याम जी का मंदिर, शाकंभरी माता जी का मंदिर, हर्षनाथ जी का मंदिर और सप्त गौ माता मंदिर। ये सारे के सारे मंदिर जो हैं सीकर ज़िले में स्थित हैं, या सीकर ज़िले में क्या सीकर में ही स्थित हैं लगभग जो है ये मंदिर हैं। अब अपन ये जितने भी मंदिर पढ़ेंगे जिला वाइज पढ़ेंगे। अगले वीडियो में हम पढ़ेंगे झुंझुनू में कौन-कौन से मंदिर हैं, फिर हम पढ़ेंगे चूरू में कौन-कौन से मंदिर हैं, अलवर में कौन-कौन से मंदिर हैं। तो प्रत्येक ज़िले के हिसाब से अपन इन मंदिरों को पढ़ेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक नमस्कार।